हेलो गाइज, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अपनी इस वीडियो में how to write a letter. It means letter writing. What do mean by letter writing? क्या है letter writing? Letter writing is a means of communication. Letter writing एक कम्युनिकेशन का साधन है, विचारों के आदान प्रदान का साधन है। If we want to send any message in written form we to someone who lives far away from us, this way of sending news is called letter writing. अगर हम अपने किसी दूर स्थित जान पहचान वाले को या अनजान को भी लिख करके कोई मैसेज भेजना चाहते हैं, कोई संदेश लिखना चाहते हैं, तो उसको लेटर का नाम दिया जाता है। जैसे आपने प्राचीन समय में देखा होगा कि कबूतर के द्वारा लेटर भेजे जाते थे और संदेशवाहक घोड़े पर ले जा कर के लेटर को पहुंचाते थे किसी दूसरे राजा के पास, सेनापति के पास। वो एक माध्यम था। उसके बाद चिट्ठियों का आदान प्रदान हुआ। उसके बाद जैसे ही हमारी सभ्यता संस्कृति का विकास हुआ तो फिर पत्र चलन हो गया और कागज़ पर पत्र लिखे जाने लगे और डाकिए के माध्यम से संदेश पहुंचाने जाने लगे। आपको याद होगा, संदेश से आते हैं संदेश से जाते हैं, बॉर्डर फिल्म का वो सॉन्ग। आपको याद होगा नाम फिल्म का वो सॉन्ग, चिट्ठी आई है आई है आई है। तो वो सब हमारे पत्र लेखन के महत्व को दर्शाते हैं। अब हम आते हैं इसके टाइप्स पर। Types of letter. There are two types of letters. Dear students, दो प्रकार के लेटर होते हैं। One is formal letter, second is informal letter. एक है फॉर्मल लेटर, एक होता है informal letter. Formal letter क्या होता है? फॉर्मल लेटर को हम औपचारिक पत्र कहते हैं हिंदी में। Formal letter is a letter in which we use for formality. It means we have use certain rules and live in limitations, live in disciplines. वो लेटर जहाँ पर हमें कुछ रूल्स का पालन करना होता है, अनुशासन में रह करके हमें लिखना होता है। हम अपने मन की बात को यूं ही नहीं लिख सकते, उनको भी सिस्टम से लिखना होता है। बहुत सारी सावधानी रखनी पड़ती हैं। वे हमारे फॉर्मल लेटर जहाँ फॉर्मेलिटी करनी पड़ती है, जहाँ पर हम सीधे ओपन नहीं हो सकते कि अचानक अपनी कुछ भी मन की बात लिख दें, जो मन में आया लिख दिया और भेज दिया। नो, फॉर्मल लेटर में फॉर्मेलिटी का पालन किया जाता है, हमें नियमों में रहकर लिखना पड़ता है।
और इसके कुछ एग्जाम्पल देखो, जैसे बिजनेस लेटर, हम बिजनेस के सिलसिले में लेटर लिखते हैं। ऑफिशियल लेटर, हम ऑफिस में लेटर लिखते हैं। एप्लीकेशंस, हम एप्लीकेशन लिखते हैं। लेटर ऑफ कंप्लेंट, हम शिकायत के लेटर लिखते हैं। भाई शिकायत है, किसी ऑफिसर के खिलाफ शिकायत है, किसी पोस्टमैन के खिलाफ शिकायत है, या कोई वैसी शिकायत हम कर रहे हैं, हम एस एच ओ को शिकायत कर रहे हैं, हम कंप्लेंट दे रहे हैं, हम थाने तहसील में जा रहे हैं, हम एफ आई आर लिखवा रहे हैं, वे भी एक लेटर का रूप हैं। और fifth is letter to editor, हम समाचार पत्र के संपादक को हम लेटर लिख रहे हैं, हमने कोई प्रॉब्लम है उसके बारे में, सोसाइटी में कोई प्रॉब्लम उसके बारे में, या फिर हम किसी प्रकार के अपने व्यूज समाज में फैली कुरीतियों, नई बुराइयों के बारे में अपने व्यूज देना चाहते हैं, तो लेटर टू एडिटर लिखा जाता है ताकि हमारी बात एडिटर साहब अपने समाचार पत्र में छाप दें और दुनिया तक हमारी बात पहुंच जाए। कम से कम जो उस अखबार को पढ़ें उन तक हमारी बात पहुंच जाए, वो लेटर टू एडिटर होते हैं। अब बात करते हैं इनफॉर्मल लेटर की। इनफॉर्मल लेटर अनौपचारिक पत्र। कौन सा? अनौपचारिक पत्र। अनौपचारिक, अनौपचारिक पत्र कौन से होते हैं? अनौपचारिक पत्र। Informal letters are those letters which are write to our blood relations, friends, known tos, known tos and relatives. Known to होता जान पहचान वाले। In such letters we don't use formality, we write our feelings, thoughts and concerns frankly and friendly because we are familiar to the receiver. अब ऐसे इनफॉर्मल लेटर्स वे लेटर होते हैं डियर स्टूडेंट्स जो हम अपने खून के जो संबंध होते हैं, हमारे ब्लड रिलेशंस होते हैं, उनको लिखते हैं, अपने फ्रेंड्स को लिखते हैं, नॉन टू मैंने जान पहचान को लिखते हैं और सगे संबंधियों को लिखते हैं। इस तरह के लेटर्स में हम फॉर्मेलिटी ज़्यादा नहीं दिखाते, हम अपनी फीलिंग्स को, अपने विचारों को और अपनी कंसर्न को, अपनी चिंताओं को हम फ्रैंकली और फ्रेंडली शेयर कर देते हैं। क्यों कर देते हैं? Because we are familiar to the receiver, क्योंकि जिसके पास हम चिट्ठी लिख रहे हैं ना, रिसीवर प्राप्त करने वाला, वो हमारा जानने वाला है। फैमिलियर माने वो हमारा जानने वाला है। इसलिए जो है इस तरह के लेटर्स में हम जो है ज़्यादा फॉर्मेलिटी नहीं करते, हम इनफॉर्मल हो जाते हैं, इसलिए उनको हम इनफॉर्मल लेटर कहते हैं। भाई कम कानूनों का पालन हो जहाँ, कम रूल्स का पालन हो जहाँ, हम खुल के अपनी फीलिंग बता सके जहाँ, उस लेटर में जहाँ पर हमारी इस तरह की फीलिंग्स शेयर होती हैं वो इनफॉर्मल लेटर कहलाते हैं, अर्थात अनौपचारिक पत्र कहलाते हैं। कुछ एग्जाम्पल देखो आप।
We write a letter to the father for sending money. अपने पिताजी के पास लेटर लिखते हैं हम कि पापा जी पैसे भेज दो, जिनके पापा दूर काम करते, नौकरी करते हैं। We invite friend to stay with us in summer vacations. जैसे भी कोई मित्र है हमारा, हम उसको बुलाते हैं कि भाई गर्मी की छुट्टी होंगी तो हमारे साथ रहना आप। अपने मित्र को लिखा या अपने पापा को लिखा, ऐसे हम अपनी मम्मी को लिखें, दादी को लिखें, चाचा को लिखें, चाची को लिखें। ये जो है कुछ एग्जाम्पल हैं इनफॉर्मल लेटर के, जहाँ पर हम ज़्यादा फॉर्मेलिटी नहीं करते हैं। अब आगे देखिए, we send important news to uncle और आंटी। भाई हमें कोई न्यूज़ भेजना है अपने अंकल को, आंटी को, जो कहीं दूसरे प्रदेश में रह रहे हैं, स्टेट में रह रहे हैं, तो हम वहाँ सब इनफॉर्मल लेटर के द्वारा ही उनको अपने न्यूज़ भेजते हैं घर परिवार के, या कोई और कुछ देना हो मैसेज। अब हम बात करते हैं फॉर्मेट ऑफ इनफॉर्मल लेटर की। फॉर्मेट ऑफ इनफॉर्मल लेटर क्या, क्या जो है मतलब क्या फॉर्मेट है, कैसे लिखें, क्या तरीका है इनफॉर्मल लेटर का। डियर स्टूडेंट्स, बहुत ज़रूरी है ये जानना। भले ही हम इसमें ज़्यादा रूल्स का पालन नहीं करते हों, लेकिन रूल्स में रहकर ही लिखा जाता है। यूं हम ऊट पटांग कुछ ऐसे नहीं लिख सकते कि जो मन में आया वो लिख दिया और जैसे आया वैसे लिख दिया, किसी का नाम कहीं लिख दिया, किसी का समाचार कहीं लिख दिया। No, we should have to maintain discipline, we should also follow some rules, but with open hearted to share our feelings. For example, जब हम लेटर लिखते हैं किसी जान पहचान वाले को, तो शुरू में आता है सेंडर्स एड्रेस। सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस, लिखने वाले का एड्रेस, जो लेटर लिख रहा है। अगर वो एड्रेस दिया हुआ है अक्षर साइज में, तो वो सेम टू सेम लिखना पड़ेगा। अगर वो सेंडर्स एड्रेस अक्षर साइज में नहीं दिया हुआ है तो आपने यहाँ पर बनाना पड़ेगा फिर। और हम जहाँ बना सकते हैं, जैसे भी हम लिख देते हैं, मान लिया जाए अगर हम एग्ज़ाम दे रहे हैं डियर स्टूडेंट्स, तो हम यहाँ लिख सकते हैं, क्योंकि हम उस टाइम पे एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हैं, तो हम यहाँ से examination hall X Y Z, और जो डेट होती है वो डेट ऐसे थे डेट लिख दिया, नहीं, आप date D A T word नहीं आएगा, आपको लिखना पड़ेगा फॉर एग्जाम्पल सितंबर 15 2022, इस तरह से। और अगर मान लिया उस एड्रेस में अगर वो दिया हुआ है सेंडर का और पिन कोड है, तो पिन कोड और वो शहर का नाम को लिखना पड़ेगा।
उसके बाद अगर रिसीवर्स एड्रेस, अगर एक्सरसाइज में रिसीवर का एड्रेस दिया हुआ है तो आपको लिखना पड़ेगा, अगर नहीं दिया हुआ तो कोई ज़रूरत नहीं है लिखने की। थर्ड नंबर पे है सैल्यूटेशन और ग्रीटिंग, एक ही बात है। सैल्यूटेशन अभिवादन होता है, ग्रीटिंग भी अभिवादन होता है। इसमें क्या है, जिसके पास हम लेटर डाल रहे हैं, लिख रहे हैं, जिसको अपने जान पहचान वाले को, उसको हम डियर फादर कहते हैं। अगर फादर को लिख रहे हो, मदर को तो dear mother, dear uncle, dear friend, dear cousin, dear friend. तो such type of words we use and all these words are called salutation, because this is a feeling of salutation, this is the feeling of greetings. Fourth number is starting line. भाई ओपनिंग लाइन तो होनी चाहिए ना, हमने लेटर लिख दिया तो शुरू भी तो करना है वो, तो शुरू कैसे करेंगे? हमारी एक टैग लाइन होती है informal letter में कि we are fine here and I hope that you will be also fine there with God grace. ये जब हम पहले चिट्ठी लिखते थे, आज से 25 साल पहले, 30 साल पहले, जब ये मोबाइल वगैरह नहीं आए थे, ना लैंडलाइन ना कोई और, तब हम ऐसे लिखते थे। तो वहाँ पर हमारी पहली लाइन ये तो थी कि, अ, हम सब यहाँ पर राजी खुशी से हैं और भगवान से दुआ करते हैं कि आप भी वहाँ पर राजी खुशी होंगे। तो ये वो लाइन है, ये informal letter में लिखी जाती है, फॉर्मल लेटर में कभी लिखी जाती, क्योंकि फॉर्मल लेटर में तो फॉर्मेलिटी ज़्यादा होती हैं, ऐसी फीलिंग्स वहाँ शेयर नहीं होती, वहाँ तो काम से काम रखना पड़ता है, और यह हमने काम के साथ अपनी फीलिंग भी शेयर कर सकते हैं। फिफ्थ नंबर पे है बॉडी ऑफ the letter. ये है मेन पार्ट है लेटर का। इसको हम 3 पैराग्राफ में लिखेंगे। जो भी आपने बताना है, जो आपने धन्यवाद देना है, जो न्यूज़ देना है, जो आपने वहाँ से पैसे मंगवाने हैं, आपने कोई टूर किया है, ट्रिप किया है, उसको अपने पेरेंट्स को बताना है, उसको अपने मित्र को बताना है, तो इस तरह के informal letter में हम 3 पैराग्राफ्स बना देते हैं। पैराग्राफ्स भले थोड़े छोटे हों, पर जो आप कहना चाहते हो वो पूरी तरह से उसमें आ जाना चाहिए ताकि सामने वाला समझ जाए आपकी फीलिंग्स। तो body of the letter is also an important part of a informal letter. Sixth is complimentary close. भाई आदर के साथ बंद करना है, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, कॉम्प्लीमेंट देते हुए, जैसे yours loving son, yours loving nephew, yours brother, yours friend, such type of words we write when we give the compliment. Seven is signature.
इसके बाद आपको साइन करने हैं आपने। ध्यान रखें, अगर आपका नाम दिया हुआ है तो वो न, वो आपके साइन और आपका नाम कैपिटल लेटर में आ जाएगा। अगर मान लिया जाए आपका कोई नाम नहीं है तो आप यहाँ पर ए बी सी लिखेंगे, एक्स वाई जेड नहीं, क्योंकि एक्स वाई जेड आप जो है यहाँ पर एड्रेस में यहाँ पर लिख चुके हैं, जहाँ पर उसने अगले का यानी कि सेंडर्स में नहीं दिया हुआ था, तो यहाँ पर हमने जगह के रूप में एक्स वाई जेड बना दिया। तो अब यहाँ पर हम वो एक्स वाई जेड नहीं लिखेंगे, यहाँ पर हम ए बी सी लिखेंगे। और अगर नाम दिया जैसे कोई सुमित, परवीन, नकुल, तो फिर वही लिखना पड़ेगा, उसके साइन होंगे इनिशियल साइन, और फिर नेम होगा आपका उसके अंदर ब्रैकेट्स के अंदर। ये थी हमारे जो हैं फॉर्मेट ऑफ इनफॉर्मल लेटर। अब हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। देखिए एग्जाम्पल्स, जैसे write a letter to your, to your uncle, to your uncle thanking him for birthday gift. आपके अंकल ने आपको आपके बर्थडे पर गिफ्ट दिया होगा, तो उसको आपने लेटर लिखना है धन्यवाद देते हुए कि आपने मुझे इतनी अच्छी घड़ी दी, इतना एक साइकिल दिया, बाइक दी, या और भी कोई इंपॉर्टेंट चीज़ दी, तो उसको थैंकिंग लेटर लिखना, धन्यवाद देना। ये आपके जान पहचान वाले हैं, आपके अंकल हैं, तो ये इनफॉर्मल लेटर हो गया। Write a letter to your friend describing him your latest visit to art and craft museum New Delhi. अपने मित्र को जो आपसे दूर है आपका मित्र, उसको आपने एक लेटर लिखना है कि मैंने अभी भी ताज़े ताज़े हाल ही में कोई एक विजिट किया था art and craft museum New Delhi, तो कितना मज़ा आया, क्या प्लानिंग किया आपने, उसको आपने, अ, डिस्क्राइब करना है उसके सामने। और इस तरह के जो लेटर होते हैं वे आपके ट्रैवलिंग लेटर में भी काउंट होते हैं। Third, write a letter to your, to your father, write a letter to your father who is on duty at Indo Pak border Amritsar that you got merit in 10th class annual exam. अपने पापा को जिनकी ड्यूटी भारत और पाकिस्तान बॉर्डर पर लगी हुई है अमृतसर, उनको आपने न्यूज़ देना है कि पापा जी मैंने 10th क्लास के एनुअल एग्जाम में मेरिट हासिल की है। तो ये खुशी का समाचार आपने अपने पापा को भेजना है, तो लेटर लिख करके इनफॉर्मल लेटर के द्वारा। तो ये है हमारा how to write letter, formal and informal. लेकिन जो ज़्यादा हमने एम्फेसिस किया है, ज़्यादा जिसको हमने डिस्क्राइब किया है, वो इनफॉर्मल लेटर और उसकी जो है फॉर्मेट ऑफ इनफॉर्मल लेटर के ऊपर किया है। और ये कुछ एक्सरसाइज हमने आपको दी हैं कि आप इस तरह से बना पाएंगे। हेलो गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, share करें और कमेंट करें, और मुझे बताएं कि और क्या सुधार करना चाहिए ताकि और अच्छी से अच्छी वीडियो आपको मिलते रहें और आप इजीली इंग्लिश का ये ज्ञान आपको प्राप्त होता रहे। Thank you very much. Good night.